हेलो काईज और बैसेश मैं सूरच कुमार एंड मैंने देखी राम सितु का ट्रेलर स्टरिंग अक्षे कुमार नुस्टरत बरुचा जैकलिंग फरनांडिस एंड सत्य देखा है तब सही भाई हमने उमीद रखना ही बन कर दिया सारे चीजों से फिर चाहे टीजर हो ट्रेलर ह अगर अच्छा रहा हमको जम गया तो हम जा के देख लेंगे इस फिल्म से लोगों का का अटेशमेंट है लेकर 9sm till स्क्लेयर है कि ट्रे लर कही पे जोटा होना नजर नहीं आता है कि भाई राम से तो एक मिथ्य तर उसक्च data सम Wells इस तो इस फिल्म कीरा मुझा था इंडियन सिनिमा का इतियास बदल पाएगा क्योंकि यह फिल्म क्लाश हो रही है अजेब देवगन के थैंक गॉड मुवी के साथ क्योंकि यार इस ट्रेलर को अगर मैं एक लाइन में रिव्यू करूँ तो अचा इस ट्रेलर के स्टार्टिंग में एक लाइन है कि यह देश और अक्षे कुमार की फिल्में राम के भरो से चल रही है ऐसे कुछ डायलोग था और वहां से जो वाइब्रेशन दीता है डायलोग वो सारे विजुल्स वो सारे शॉट्स दिखाने की कोशिस किये आप नुटिस करो यार एक एक शॉट एक इक सिनेमेटोग्राफी प्लस कलर ग्रेटिंग रावस लग रहे थे अब इसका उतना बजेट तो नहीं है कि जहां पर आपको 500 क्रोर के बजेट में टेंपल रन बना लगता है बट ऐसा लगता है कि ठीक है यार अभी इतना बजेट तो यह लोग इतना ही कर सकते और कहीं नकाई ऐसा भी लगता है कि यार यह लोगों ने आदी पूरुष के मेकर्स को दे दिया रहेगा कि तुम्हारा 500 क्रोर बजेट है तुमने वहां फूक है तो थोड़े यार भी फूक दो हम कुछ काम चला लेते आप लोगो शॉट ही देख लो ना जहां पर अक्षिकुमार पत्थर लेके रहते ऐसा लगता है कि वह आलू कांदा लेकर आ रहे आलो दस रूब है कि लोग क्योंकि यार वो थोड़ा सब आपर VFX थोड़ा शॉट लगता है लेकि इमेजिन करो वही सीन थेटर में क्या माहोल बनाएगा तो थेटर विल गिट कनवर्टेट इंटू स्टेडियम मैं पुब्लिक नारे लगा देगी जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम क्योंकि ये एकदम राइट हीट करता है आप डायलोग सुन लो यार ट्रेलर के लिए है वो पूरा उनके चहरे पर चलकता है इंफरक्ट वो डायलोग बोलते ना दुनिया में श्री राम के मंदिर हजारों लाखों होंगे पर से तू सिर्फ एक अरे यार जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम बोलती कि पब्लिक यार माहोल बन जाएगा आप कि भाई देखो यार मूड माहोल मौसम और तो कंफर्म लगेंगे क्योंकि यह एकदम राइट हीट कर रहा है पूरा सेटिस्फाय कर रहा है पूरा का पूरा अब जो को यह फास्ट पेस ट्रेलर नजर आता है लेकिन ट्रेलर कंवर्ट का पर होता जब वह बीजियम आता है अब इसा लगारा मालगाड़ी के अंदर डिस्को चल रहा है आरे भाई वह बीजियम वूजबंस के लहर देता है दीरे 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 पूरे बॉडी पर पड़े जाता है अब इस ट्रेलर में नजर आती है जैकलीन फर्नैंडीस जिसको हम इसीली लेकिन जैकलीन फर्नैंडेस को इस फिल्म में लेने का मकसद यह था कि भाई चलो यार यह लोग फिल्म बनाने स्री लंगा की तरफ जाई रहे तो जैकलीन को भी स्री लंगा छोड़ के आते जहां से वह आई है क्योंकि उन्होंने इतना एक्टिंग करते कि भाई खुद प अक्षे कुमार है अल्रेडी और उपर से पब्लिक का कनेक्शन इस फिल्म के साथ लंबे रिसका घोड़ा बनेगा यह फिल्म देख ले ना लंबे रिसका फिर इसका प्रमोशन ना भी हो है ना पब्लिक खुद कर देगी word of mouth से तो आप लोग को ट्रेलर कैसा लगा प्लीज बताईए कमेंट करके और वीडियो अच्छा लगे तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बोल दीजिए जय श्री राम और सब्सक्राइब करके जाए लाइक भी कर दीजिए शेयर भी कर देना मिलते एगले वीडियो में बाई